इसका ताओ बढ़ गया है बहुत गर्मी के मौसम में अमिश देवगन जी ये सात्वें फेज का चुनाव है और इसमें जिन शब्दों का इस्तमाल जिन लोगों ने किया है जिन के लिए भी किया है बातें सही होंगी तभी किया है आपको याद दिला दू कि बिहार में बहुत मशूर चारा घोटाला हुआ था उसमें बहुत मशूर हीरोईन का जिक्र आया था कि वो बिहार आई थी मुझरा करने के लिए किन लोगों ने बुलाया था उस समय के समाचार पत्रों ने इसको चापा भी था मैं उस इतियास पे बहुत जादा नहीं जाओंगा लेकिन ये जो परिवारवादी पार्टियां है तेजश्वी आदव जी राहूल गांदी जी ये तमाम पार्टियां एक दूसरे का तलवा चाट रही है चटा चट तो जन्ता ने इसको का चल हट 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 तो चार जुन को ये हट जाएंगी अब आते हैं कि कंचना यादव जी या शहजाद पुने वाले ने मुझरा शब्द का अलग से अर्थ बताया जो मुझे जानकारी नहीं थे उसकी वैसे कंचना यादव जी OBC आरक्षन को लेकर के जो बात करियें वहां तक तो ठीक है कि OBC आरक्षन में भारत के सभी वर्ग संप्रदाय जो OBC socially economically backward class है उनको आरक्षन है जी लेकिन कॉंग्रेस की सरकार ने पहली बार बनाया एक रंगनात मिश्रा कमिशन रंगनात मिश्रा कमिशन ने कहा कि मुसल्मानों को अलग से 10 प्रतिशत आरक्षन देनी की जरूरत है और 214 के चुनाओ के ठीक पहले सलमान खूरशीर कानून मंत्री थे कॉंग्रेस की पाटी ने चार प्रतिशत अलग से आरक्षन दिया मुसलिम संप्रदाई को जिसको सुप्रीम कोट ने यह कहते हुए खारिच किया कि धर्म के आधार पर इस देश में आरक्षन नहीं हो सकता ठीक है जवाब ले लेते हैं नरेंद्र मोदी जी और NDA सरकार का तो एक असपष्ट मननता है सबका साथ सबका विकास अलपसंख्यक के विकास के लिए जितने फंड थे नरेंद्र मोदी सरकार ने उसको बढ़ाया है यह अससुद्धी नौवेसी जी का खुद का बयाने संस अब अमीर जी अगर गलती से भी भारतिये जंता पार्टी की सरकार इस देश में तिबारा आ गई तो ये लोग पिछडों दलितों का आरक्षन खतम कर देंगे फटाफट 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 क्योंकि इनके दिने में है कि ये NTSC, NTSC और NTSC है सब्सक्राइब आपको एक महीला जो बैठी हुई है, उस महीला के सामने आख तल्वे चाटने जैसे वाले शब्द बोल रहे हैं, अरे तल्वे तो नितिश कुमार जी चाट रहे हैं भारतिये जंता पार्टी के नेताओं के, अमीज जी मेरे हाथ के ये कितान है, और इस कित सब्सक्राइब आपकी अब्जेक्शन को लेता हूँ, एक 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 करके, अमीज जी मेरे हाथ में ये किताब है, जिसका आमेरे बाहत पराइब चार जून के बाद ऐसा क्या हो रहा है कि ये चुप करा दिये जाएंगे, लोग कनतुरत बहाल रहे गए गई न, जो मीजी जी आप जीते हैं या सत्य प्रकास मिश्रा जीते हैं तो कि चार जून के बाद अबर दिंसी लगाने वाले हैं कि जी नहीं क्योंकि जनता इनको भेजने वाली है फटाफट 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 और यह जो भारतिये जनता पार्टी और NDA अमीजी जो NTSC NTSC और NTOBC है यह मेरे हाथ में किताब है जिसका नाम है Bunch of Thoughts इस Bunch of Thoughts के page number 357 पर लिखा हुआ है जो goal worker जी ने कहा था कि it would therefore be proper that privilege should be based on the economic conditions of the people that will ease out matters and the heart burning among others that's so called लेकिन प्रधान मंत्री को यह finally क्यों बोलना पड़ा कि आप वोट बैंक के लिए वोट बैंक के लिए इंडिया गटबंदन वोट बैंक के लिए एक पटिकॉल वोट बैंक के लिए political मुझरा कर रहा है यो बोलना पड़ा मुझरा तो मुझरा तो अमेठी की जंता कराएगी इनसे अमीज जी मुझरा तो देश की जंता भी इनसे करवाएगी चार जून के बाद क्योंकि पिछले दस सालों में अगर प्रधान मंत्री जी से कोई सवाल पूछो अमीज जी कि अर्बियाई का confidence survey अगर ये कहता है कि द माका हारी थाली 71% से बढ़ी है पिछले पांच सालों में तो यह आप मोधी जी कहेंगे मैं बाइलाजिकल चाइल्ड नहीं हूँ नहीं बोला प्रधान मंत्री ने हमारे इंटिवू में बोला कि मुझे मेरी मा के जाने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि ईश्वर मुझे शक अगर आपको लगता है उन्होंने ऐसा बायान बोला तो आप जरूर साजा करें अभी आपकी पास मौका है मैं अप्ले करने को त्यार हूँ अप्ले करी हो बाइट को क्योंकि मेरा निवेदन है आप प्रधान मंत्री ने जो बोला उसको हम सैको सेट रखे क्योंकि हमारे इं काउंटर तीस सेकंड में रखना चाहता हूं और एक सवाल उनसे पूछा रहा हूं उन्होंने बोला कि हम S.C.S.T. के खिलाफे दो तत्य रखता हूं आपके सामने अनिजी, it's my turn, no don't do this, don't do this, don't do this, मेरी बात जाने दीजी अनिजी मैं दोनों तत्य फिर से रख रहा हूं, 370 हटने का कौन विरोध कर रहा है जिससे की वालमी की समाज को अधिकार ना मिले, रेजर्वेशन इन प्रमोशन के नाम पर किसने विरोध किया और फिर का कि रेजर्वेशन आरक्षन संभीधान में बदलाव करके मुसलमानों को दिया जाना चाहिए और आकरी बात देखे आज मुझरे को लेकर ये मुझरा एको सिस्टम इतना मुझरा कर रहा है परन्तु माप्त करने की बात कर रही है ममतादीरी अब कहां गया आपका मुसलिम प्रेम अब तो बताओ मुसलिमों को वोट बैंक के रूप में पराज जी उन्होंने का है फिराद हकीम ने आके माफी मांगी तो ये पूरा ऑन रेकॉर्ड है मैं जूटने मूला हमीजी जूट बोलो अभी शो से बाहर कर देना क्योंकि बड़ा सेंसिटी वीशू है मैं आज कूछना चाहता हूं ऐजे मुसलिम आजे भारते मुसलिम मैं पूछा अमीजी दस सेकेंड में अपना सवाज फ्रेम कर दू तेवल दस सेकेंड पराज जी एक बार बताइए कि कुरां समाप्त हो जा जवाब देता हूं में जवाब देता हूं समवेट पात्रा महाप्रभू के लिए क्या बात बोलते हैं अरे आप तो नहीं आप इस देश की जंता के हैं मैं आपको एक डेटा दिखा रहा हूं अमीज जी यह अभी इंडियन एक्सप्रेस में परसो छपा था इसके हिसाब से जो देश के हिंदू भाई हैं उनका इंप्लॉइमेंट रेट पिछले साथ साल में 5.95 परसंट से घड़ गया है यह हिंदू भाईयों की इस्थिति है आज की तारिक में ना आप तो देश को रोजगार दे पा रहे हैं ना महंगाई से छुटकारा दिला पा रहे हैं आप पाफी पढ़ते लिखते हैं और जब जं जारी करें लेकिन उसी बीजेडी के कई नेताओं ने इसी तरह के बयान दिये थे किसी बीजेडी के नेता ने माफी नहीं मांगी पॉइंट नमबर वन पॉइंट नमबर टू जो बात शेदाद पूरावाला ने बोली वो महतपूर है उस पर आपका स्टैंड क्या है अगर आप फस्ट करेंगे तो देश को भी आसानी होगी हम खटा कट फटा फट सफाचट बाते तो कर रहे हैं राज्जीती में बाते ज कि हमी जी क्या है कि शेजाद कुनावाला जी और इनकी पार्टी ये दोनों एक नेरेटिव बनाने का काम करते हैं अरे मैं तो ये बोल रहा हूं कि उत्तर परदेश में ये बात करते हैं राम राज की गोस्वामी कुलसी दास जी ने राम राज का जो तसवर दिया है उन्हो आपको कह रहा हूं कि जो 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 बाबारत के विशे में पुरान के विशे में गीता के विशे में ममता दीदी ने कहा क्या वो जायज बात है क्या सम्वित पात्रा जी ने जो कहा था वो जायज बात है कलक की माफी मागी तब दो माफी तब उन्होंने मागी ना जब जनता के उनको डंडे याद आ गए जब उनको लगा कि उरिशा में क्या पुरी में उनकी जमाना जबतोने वाली है अमेज जी आप इतने बड़े पत्रकार हैं आप देख रहे हैं कि ये लोग चुनाव हार चुके हैं मैं कहता हूँ चुनाव की हार जीत की बात और इंगे नहीं है नहीं नहीं है झाल झाल